हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc channel में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में एंड देखा गया तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्टर के बारे में, सेक्टर बोलो बिजनेस बोलो, उसी के बारे में हम लोग यहाँ पे कंप्लीटली यहाँ पे आपके जितने भी डाउट्स है उसको सॉल्व करने की कोशिश यहाँ पे करने वाले हैं। सो शेयर मार्केट में तो आपको पता है बहुत सारे अलग अलग टाइप के सेक्टर रहते हैं, बिजनेस रहता है एंड हर एक बिजनेस का टाइम होता है। मतलब आज अगर आप चेक करोगे तो कोई तो ऐसा सेक्टर होगा जो एकदम टॉप नॉच परफॉर्मेंस दे रहा है, एकदम मतलब खतरनाक, एकदम हायर लेवल पे चल रहे हैं उनके मैक्सिमम शेयर्स। और कोई शेयर्स ऐसे रहेंगे, कुछ कंपनियां ऐसे रहेंगी, कुछ सेक्टर ऐसे रहेंगे जो कि लिटरली मतलब वहाँ पे तो हम लोग को गिरावट के ऊपर गिरावट, ऐसा लग रहा है कि भाई दुनिया ही खत्म हो गई क्या। तो शेयर मार्केट में दोस्तों अगर आप आते हो तो ये चीज़ों का सामना आपको करना यहाँ पे पड़ेगा ही पड़ेगा, ठीक है। ऐसा कभी नहीं होगा कि जितने भी बिजनेसेस है वो सबके सब यहाँ पे हमेशा ऊपर रहेंगे या फिर जितने भी बिजनेसेस है वो हमेशा नीचे रहेंगे। ऑब्वियसली इसको एग्जैक्टली कोट मत कर लेना इन्वर्टेड कॉमा में, बट बताने का मकसद क्या है कि अगर बिजनेस अच्छा है तो फिर वो ऊपर नीचे यहाँ पे होता रहेगा। देखिए, अगर आप बिजनेस करते होंगे तो आपको पता है कि हर वक्त अच्छे नंबर्स नहीं आते, हर वक्त सारी चीज़ें अच्छी नहीं चलती और हर वक्त चीज़ें बुरी भी नहीं चलती। यस, साइकिल की तरह वो चीज़ें हम लोग को घूमती हुई देखने को यहाँ पे मिल जाती है। और इस वीडियो में भी हम लोग एक ऐसे ही सेक्टर के बारे में बात करने वाले हैं जो कि बिल्कुल साइकिल के नीचे चल रहा है। नीचे चल रहा है मतलब क्या, देखिए जो स्टॉक सेक्टर टॉप पे चलेगा ना उससे रिलेटेड कोई शिकायतें नहीं होती है, सब एंजॉय करते हैं। जैसे ही वो सेक्टर नीचे आएगा तो फिर कमेंट सेक्शन में उसकी भी चर्चा स्टार्ट होगी। तो हम लोग बात करने वाले इस वीडियो में finance सेक्टर के बारे में। यस, finance की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो बहुत सारी चीज़ें इसमें आ जाती है, बट मोटा मोटी finance सेक्टर अगर देखा गया तो दो हिस्सों में डिवाइडेड रहता है शेयर मार्केट के हिसाब से। एक होता है bank, ठीक है, एंड दूसरा होता है अदर देन bank, मतलब जिसको हम लोग nbfc बोलते हैं, finance करने वाली कंपनी, बट जो बैंक्स नहीं है उसको हम लोग nbfc बोलते हैं, ठीक है। इसमें सब कुछ आ गया, credit card, debit card, gold वाली कंपनियां, गोल्ड लोन देने वाली कंपनियां, ठीक है, और भी अलग अलग कंपनियां यहाँ पे, इंश्योरेंस कंपनियां, ये सब कुछ इसी में यहाँ पे आ जाती हैं। सो, देखा गया तो यहाँ पे bank एंड nbfc का जो परफॉर्मेंस है कुछ समय तक, जो अभी का परफॉर्मेंस है वो इतना कुछ खास यहाँ पे नहीं चल रहा है। एंड इससे रिलेटेड फिर एक ही सवाल दिमाग में आ जाता है, तो क्या ये दी एंड है, मतलब क्या ये सेक्टर ख़त्म हो चुका है, क्या ये चलेगा नहीं? तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। देखिए, अगर आपने मार्केट में अभी अभी शुरुआत किया है तो इस प्रकार से थॉट आना, विचार आना बहुत ही कॉमन बात है, ठीक है। हमें भी शुरुआत में ऐसे ही लगता था, भाई ये क्या हो रहा है, स्टॉक नीचे जा लगता है ख़त्म ही हो गया। तो ऐसा कुछ ख़त्म नहीं होता है दोस्तों, ठीक है। हर एक सेक्टर का टाइम रहता है। जैसे कि बेस्ट एग्जाम्पल ही ले लो ना, अभी कौन सेक्टर अच्छा कर रहा है, ऑटो सेक्टर चेक कर लो, ऑटो सेक्टर के नंबर देख लो, उनके कंपनीज देख लो, उनके शेयर्स देख लो, है कि नहीं टॉप पे। जाओ ज़रा दो हज़ार अठारह उन्नीस बीस में चेक कर लो कि वो सेक्टर कहाँ पे था। कोविड से पहले ही चेक कर लेना, ऑलरेडी वहाँ पे कोविड जैसी गिरावट आ चुकी थी, पचास साठ सत्तर परसेंट तक क्रैश हुए थे। तो उस वक्त भी लगा था कि ऑटो सेक्टर का भी दी एंड हो गया। तो ऐसा दी एंड बी एंड कुछ नहीं होता है दोस्तों, हर एक सेक्टर का टाइमिंग रहता है, हर एक सेक्टर कभी ना कभी बहुत अच्छा करता है। अभी ऑटो अच्छा कर रहे हैं ना, एक टाइम पे आ जाएगा कि भाई ऑटो सेक्टर ओवर वैल्यूड हो गया करके। फिर जो शॉर्ट टर्म वाले जो होते हैं वो क्या करेंगे, प्रॉफिट बुक कर लेंगे, इंस्टीट्यूशन वाले प्रॉफिट बुक करेंगे, फिर उनका पैसा डाइवर्ट होकर ऐसे सेक्टर में जाएगा जहाँ पे वो लोअर लेवल पे चल रहा है, रिकवरी मोड पे यहाँ पे आ रहा है करके। तो ये चीज़ें चलती रहती है, कई सालों से चल रही है, आज चल रही है, भविष्य में भी चलने वाली है। तो ये दिमाग से ये निकाल दो कि भाई ये दी एंड है करके, ऐसा कुछ भी नहीं है। हाँ, शेयर नहीं चल रहा है मतलब वो दी एंड नहीं होता है, ठीक है। ये पॉइंट आपको पता यहाँ पे होना चाहिए। तो ये जो आप पूछ रहे हो क्या ये दी एंड है, बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। Stock Market में ये चीज़ें साइकिल की तरह चलती रहती है, चलती रह रही है। दो हज़ार आठ में तो सबको ऐसा लगा था कि bank finance गया, सब काम से ही चला गया करके। लेमन ब्रदर जो क्राइसिस हुआ था अमेरिका में, कितना बुरा इंपैक्ट पड़ा था, एक एक दो दो तीन तीन साल तक उसका इंपैक्ट देखने को मिल रहा था। आज देखिए वो स्टॉक्स कहाँ पे है, है कि नहीं टॉप पे। हाँ, बुरा वक्त था, टाइम लगा हील होने के लिए, बट अभी सब कुछ रिकवरी मोड पे अच्छा खासा देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो ये चीज़ें तो चलती रहेंगी भाई, इसके बिना तो मतलब ऐसा नहीं होगा कि शेयर मार्केट में मतलब सब कुछ मक्खन की तरह चलते रहे। तो अगर आपको ये लग रहा है कि भाई finance सेक्टर खत्म हो गया, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। हाँ, वक्त ऐसा रहता है, प्लस माइनस की तरह यहाँ पे चलता है। अभी केमिकल सेक्टर नीचे है, I T नीचे है, ठीक है, फार्मा नीचे है, ये चलता रहता है, उनका भी टाइम आएगा, वो भी रिकवर कर जाएंगे। इसी को तो हम लोग एक्सटर्नल इशू बोलते हैं। वो तो एकदम बेस्ट चीज़ रहती है कि आपको मौका देती है कि भाई अगर आप चाहो तो खरीद सकते हो करके, ठीक है, वरना शेयर्स हमें सस्ते दाम में कैसे खरीदने को मिलेंगे। तो याद रखना दोस्तों, कोई टेंशन की बात नहीं है। खास करके हमारी जो इकोनॉमी है वो डेवलपिंग इकोनॉमी है। यहाँ पे ये कोई जापान की बात नहीं हो रही भाई कि सब कुछ सब कुछ यहाँ पे हो चुका है करके, bank में पैसे रखने के लिए आपको चार्जेस देने पड़ेंगे करके, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। यहाँ पे डेवलपिंग इकोनॉमी में बहुत ज़्यादा स्कोप होता है दोस्तों। एंड इसीलिए अगर आप देखोगे बड़े बड़े दुनिया के बड़े इन्वेस्टर भी, अगर रिसेंटली अगर हम लोग बात करें, क्रिस वुड का इंटरव्यू भी मैंने कवर किया था, तो उन्होंने भी कहा था कि लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर आप मुझे सवाल पूछोगे कि कौन सा सेक्टर अच्छा कर सकता है तो finance ज़रूर करेगा। उनका इंटरव्यू चाहे तो आप देख सकते हो, उन्होंने खुद बोला था कि विदेश से अगर इंडिया में पैसा आएगा तो सबसे ज़्यादा पैसा finance सेक्टर में ही आ सकता है, उसी के सबसे ज़्यादा चांसेस है, because lower level पे भी है। एंड अगर देखा गया तो finance सेक्टर के बिना ये चीज़ें हम लोग को आगे स्केल होते हुए देखने को नहीं मिलती है। बहुत सारे अलग अलग जो बड़े एक्सपर्ट भी हम लोग को देखने को मिल जाते हैं, उनका भी यही कहना रहता है कि लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर देखा गया तो finance सेक्टर बहुत अच्छा करेगा। अभी ऐसा क्यों, उसके पीछे का रीज़न क्या है, लॉजिक क्या है, समझो। हमारी इकोनॉमी जैसे मैंने कहा डेवलपिंग इकोनॉमी है, हमें तीसरे नंबर पर जाना है, प्लस उसी के साथ साथ डेवलप बनना है दो हज़ार सैंतालीस तक, एकदम लंबा टारगेट की बात करें तो इसके बीच में कंपनी को बड़ा बनना है। अभी किसी कंपनी को अगर अपनी क्षमता बढ़ानी, कैपेक्स करना है, ठीक है, तो क्या चाहिए उसको? ऑब्वियसली पैसा चाहिए। और यूजुअली अगर जितना भी कैपेक्स होता है, नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा का जो कैपेक्स होता है वो finance के थ्रू ही होता है। मतलब बहुत ऐसे रेयर कंपनीज होगी जो अपना फ्री कैश उनके जो बैलेंस शीट में पड़ा हुआ है उसका इस्तेमाल वो करती होंगी। मैक्सिमम कंपनियां क्या करती है, फाइनेंसेस का ही सहारा यहाँ पे लेती है। और वो भी फ्री कैश वाली कौन सी कंपनी होती है, जो बहुत बड़ी कंपनियां हैं, जो बहुत बड़ी लार्ज कैप बन चुके हैं, उनके पास ढेरों कैश पड़ा हुआ है। छोटी कंपनी के पास कैश भी कितना होगा। सो अल्टीमेटली उनको कैपेक्स करना है तो अल्टीमेटली उनको finance की ज़रूरत पड़ती ही पड़ती है, लोन लेना ही पड़ता है। तो इसीलिए देखा गया तो भविष्य में भी इंडिया का प्रोग्रेस बहुत होने वाला है, बहुत सारी बड़ी बड़ी कंपनियां सामने आने वाली है, तो उनको लोन की ज़रूरत पड़ेगी तो कैपेक्स करने के लिए। तो इसीलिए देखा गया तो इन कंपनीज के पास आगे भविष्य में बिजनेस आने वाला है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो लाइफस्टाइल, यस लाइफस्टाइल भी हमारा इसमें चेंज होते हुए देखने को मिला है। एंड कुछ हद तक वेस्टर्न साइड की जो लाइफस्टाइल थी वो हम लोग को अभी धीमे धीमे आते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। लाइफस्टाइल मतलब क्या कि अभी की अगर हम लोग बात करें हमारे देश में आज भी देखा गया तो सेविंग नेचर ही ज़्यादा है, बट अगर आप वेस्टर्न कंट्रीज़ की ओर जाओगे वहाँ पे सेविंग वेविंग नेचर इतना ज़्यादा नहीं होता है। आज पैसा है उड़ाए, यही चीज़ें ज़्यादा चलते हुए देखने को मिलती है। वहाँ पे लोग उधारी के ऊपर ज़्यादा जीते हैं और धीमे धीमे करके धीमे धीमे करके हमारे देश में भी वो चीज़ें स्लोली स्लोली उस दिशा में जाती हुई देखने को मिल रही है। जैसे कि अगर कुछ रिपोर्ट्स मैं आपके सामने रख दूँ तो आईफोन की अगर हम लोग बात करें, अभी की रिपोर्ट पॉपुलर हुई थी शायद से दो तीन महीने पहले ही आई थी कि आईफोन इंडिया में बहुत ज़बरदस्त बिक रहा है, बहुत अच्छा बिजनेस चल रहा है। एंड यूजुअली ये फ़ोन कितना रहता है, महंगा रहता है, पचास हज़ार से तो नीचे तो आएगा नहीं, साठ सत्तर अस्सी एक लाख डेढ़ लाख, ठीक है, अगर लेटेस्ट लेते हो तो एक एक लाख के ऊपर ही मिलेगा आपको। तो ये फ़ोन भी बेचे जा रहे हैं, बट देखा गया तो जितने लोग आईफोन खरीद रहे हैं उतनी तो लोगों के मतलब आमदनी की भी अगर हम लोग बात करें, सैलरी की भी बात करें, एवरेज सैलरी वो तो है नहीं उनकी, तो कहाँ से ये सारी चीज़ें मैनेज हो पा रही है? तो ऑब्वियसली ई एम आई लोन यहाँ पे प्रोवाइड किए जा रहे हैं। एंड इसीलिए बीच में ये रिकॉर्ड भी सामने आया था, ठीक है, कि सौ आईफोन बेचे जाते उसमें से सत्तर आईफोन ये यहाँ पे ई एम आई पे चल रहे हैं करके। तो ये मतलब बताने का मकसद क्या है कि finance के थ्रू ये सारी चीज़ें यहाँ पे वर्क कर रही है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो हाल ही में एक और रिपोर्ट हम लोगों ने स्टडी की थी, कौन सी गाड़ी वाली, कार की अगर हम लोग बात करें तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि दस लाख के ऊपर गाड़ियाँ खरीदने के ऊपर ज़्यादा फोकस दे रहे हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो एस यू वी के ऊपर ज़्यादा फोकस यहाँ पे कर रहे हैं। खुद कंपनी ने ये बात बोली थी कि यहाँ पे अगर देखा गया, कंपनी मतलब कौन सी, लोन प्रोवाइड करने वाली कंपनी, कि कार लोन अगर हम लोग प्रोवाइड करते तो सबसे ज़्यादा जो चीज़ें यहाँ पे बढ़ रही है वो एस यू वी से रिलेटेड बढ़ रही है और दस लाख के ऊपर गाड़ी लेने के ऊपर ज़्यादा फोकस लोगों का यहाँ पे हो रहा है करके, एंड सारी चीज़ें लोन के हिसाब से ही चल रही है। तो ये चीज़ें बताती है दोस्तों कि आप जो ये सोच रहे हो ना कि finance बंद होगा करके, बिल्कुल भी नहीं। पूरे देश में अगर हम लोग देखें तो मैक्सिमम लोग जो भी चीज़ें यहाँ पे इस प्रकार के लग्जरीज आइटम जो खरीदते हैं, ठीक है, हार्डली कोई होगा जो यहाँ पे कैश के थ्रू मतलब डायरेक्टली bank अकाउंट के थ्रू खरीदता है, मैक्सिमम बाकी की चीज़ें finance के चलते ही वर्क होती है। तो ये सोचना कि भाई finance सेक्टर कोई ख़त्म हो गया, ये हो गया, ऐसा कुछ नहीं होता है। ये साइकिल की तरह चीज़ें ऊपर नीचे यहाँ पे चलती रहती है। इसीलिए आप देख सकते हो रिलायंस इंडस्ट्री क्यों इतना jio finance के ऊपर फोकस कर रहा है।
finance में वो पहले भी थे, बट अभी जो इनका फोकस चल रहा है इतना बड़ा बनाने से रिलेटेड, चाहे फिर म्यूचुअल फंड की बात करें, ब्रोकिंग सिस्टम की बात करें, banking की बात करें, ठीक है, क्यों इसमें यहाँ पे वो आना चाहते हैं? क्योंकि उनको भी पता है कि धीमे धीमे करके हमारा पॉपुलेशन ऑलरेडी एक सौ पचास करोड़ के आसपास है, ठीक है, ये और भी हम लोग को आने वाले समय में बढ़ते हुए देखने को मिलेगा। एंड मैक्सिमम लोग finance के थ्रू ही सारी चीज़ें अपनी ज़रूरत है उसको पूरा करते हैं। ए सी भी लेना है तो उसके लिए भी आपको finance मिल जाता है अभी, ठीक है। तो इस प्रकार से जो मार्केट है उसको कैप्चर करने के लिए मतलब जियो भी यहाँ पे कोशिश करते हुए देखने को मिलने वाला है। bajaj finance तो ऑलरेडी एक्सपर्ट है, इसी सेगमेंट में यहाँ पे काम कर रहा है। एंड प्लस देखा गया तो जिस सेगमेंट में वो नहीं थे, ट्रैक्टर में वो नहीं थे, ठीक है, वहाँ पे महिंद्रा का फोकस ज़्यादा था, माइक्रो finance में वो ज़्यादा नहीं थे, सेकेंड हैंड कार को वो finance करते थे, नई गाड़ी को finance नहीं करते थे। बट उसमें भी उन्होंने क्या कर लिया, एंट्री मार ही ली। क्यों मार ली एंट्री? क्योंकि खुद कंपनी के एम डी सी ई ओ ने ये बात बोल दी, भाई आने वाले समय में नेक्स्ट पाँच साल की अगर हम लोग बात करें एटलीस्ट ये मार्केट तो डबल तो हो ही जाएगा। मार्केट की बात हो रही है, शेयर की बात नहीं, ठीक है। हाँ, उसमें अभी बाजी कौन मारता है वो देखने वाली बात है, क्योंकि बहुत सारा कॉम्पिटिशन बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है, क्योंकि कोई भी इस सेगमेंट को मिस करना नहीं चाहता है। प्लस उसी के साथ साथ आप देख सकते हैं poonawalla fincorp, उसमें भी हम लोगों को अच्छा परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिल रहा है। muthoot finance लोन के सेगमेंट में आते हुए देखने को मिल रहा है। बैंक्स की अगर हम लोग बात करें तो बैंक्स में तो बाकी के प्राइवेट बैंक से ही H D F C bank नहीं चल रहा है। मर्जर हुआ है तो मर्जर में जब भी चीज़ें होती है ना दोस्तों, चीज़ें स्लो डाउन में चली जाती है। ये यूजुअली ट्रैक रिकॉर्ड है अभी तक का, ठीक है, कोई फॉर्मूला नहीं। एंड उसी को अभी हम लोग फिलहाल यहाँ पे देख रहे हैं कि कैसे चीज़ें स्लो चल रही है। ऐसा क्यों होता है? ऑब्वियसली बहुत सारे इंडेक्स से निकाला जाता है, इंक्लूड किया जाता है, जोर ज़बरदस्ती से आपको शेयर्स बेचने पड़ते हैं, ठीक है। अभी जियो फाइनेंस सर्विस आपने देखा था ना कि जैसे लिस्ट हुआ था लोअर सर्किट, क्यों लोअर सर्किट लग रहा था? क्योंकि जो पैसिव फंड है उनको बेचना पड़ा था, क्योंकि वो इंडेक्स में रहेगा नहीं, इंडेक्स में नहीं रहेगा तो जो इंडेक्स में ही पैसा लगाते हैं तो वही चीज़ें उनको मैनेज करनी पड़ती है, जो नहीं है उसको निकालना पड़ता है। तो जे एफ एस में लगातार लोअर सर्किट, तो इसीलिए सेम चीज़ H D F C bank में भी होते हुए देखने को मिली, ठीक है। तो ये चीज़ें चलती रहती है। आई सी आई सी I bank ने तो फिलहाल अच्छा किया है। कोटक की बात करें तो उदय कोटक जी का रिप्लेसमेंट अभी मिल चुका है, तो इसी चीज़ के चलते एक स्लो डाउन यहाँ पे चल रहा था। तो बताने का मकसद क्या है कि बैंक्स भी यहाँ पे स्लो चल रहे हैं, इसका अर्थ ये नहीं कि कोई खत्म हो गया करके, ये चीज़ें साइकिल की तरह यहाँ पे चलती रहती है। हाँ, हम ज़रूर कह सकते हैं कि पिछले पाँच साल एवरेज रिटर्न्स इन्होंने इतना कुछ खास नहीं दिया है। अगर हम लोग बड़े बैंक्स की बात करें तो अभी आई सी आई सी आई और एक्सिस ने तो ठीक किया है, एच डी एफ सी और कोटक का परफॉर्मेंस इतना कुछ खास तो यहाँ पे नहीं रहा है। एंड मोर ओवर अगर हम लोग बात करें भाई, nifty फिफ्टी को अगर ऊपर जाना है, बहुत लंबा चलना है, तीस चालीस पचास साठ सत्तर की अगर आप बात कर रहे हो तो बिना finance के पॉसिबल तो है नहीं, because sector wise अगर हम लोग बात करें nifty में thirty six percent weightage financial services का ही है, ठीक है। तो छोटा मोटा हमारा मार्केट ऊपर जा सकता है, रेंग रेंग कर जा सकता है, बीस बीस पाँच सौ ऐसा ऐसा रेंग रेंग कर, पर अगर आपको Rocket की तरह चलना है तो फाइनेंशियल सर्विसेज का चलना, मतलब finance सेक्टर का चलना, ये बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। एंड प्लस अगर टॉप टेन भी कंपनीज अगर हम लोग बात करें जो nifty फिफ्टी में कॉन्ट्रीब्यूट करती है, तो H D F C bank finance, I C I C I bank दूसरा आ गया finance वाला। Then अगर हम लोग यहाँ पे बात करें और कोई है क्या, है ना, एक्सिस bank है, kotak bank है, मतलब आप देख सकते हैं चार कंपनियाँ, दस में से चार कंपनियाँ फोर्टी परसेंट टॉप टेन में भी finance वाली कंपनियां देखने को मिल रही हैं। तो इसीलिए इनका चलना भी बहुत ही ज़्यादा रिक्वायर यहाँ पे रहता है अगर बाजार को भी ऊपर जाना है तो। सो ओवरऑल कंक्लूजन क्या निकल कर आता है, इसका अर्थ यह है कि क्या finance यहाँ पे दी एंड हो गया, खत्म हो गया करके? अरे ऐसा नहीं है, ये सारी चीज़ें ऊपर नीचे यहाँ पे चलती रहती है। जो गिरेगा, ये मार्केट का स्वभाव, मतलब लोगों का स्वभाव है, जो गिरेगा उसको यहाँ पे बुरा बोलने का दस रीजंस आपको बता देंगे कि क्यों वो गिर रहा है, ये हो रहा है, फलाना ढिमकाना, और जैसे ही वो रिकवर करके भागेगा फिर यहाँ पे बोलेंगे अरे यही तो बेस्ट है करके। तो ये चीज़ें चलती रहती है। तो याद रखना finance सेक्टर ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्टर है, कोर सेक्टर है, ऐसा वैसा सेक्टर यहाँ पे नहीं है। सो अगर आपको ये लग रहा है कि ये खत्म हो गया तो ऐसा नहीं है करके, ये ज़रूर हम लोग को धीमे धीमे करके कम बैक करते हुए भी लॉन्ग टर्म में ज़रूर देखने को यहाँ पे मिल सकता है। सो आप चाहो तो finance सेक्टर के कंपनीज को भी ज़रूर स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। सो आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, तो आप चाहो तो इसको लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।